हलो अबरीबरी दिससाइट प्रवेश है और वल्कम यू और माई यूट्व चैनल सो बिफो स्टार्टिंग दे वीडियो मैं आपको अपनी चैनल के बार में बताना चाहता हूं जो चैनल मैंने अभी हाल फिलाल में शुरू किया है इस चैनल में किसे की वीडियो आपको मिले और किन लोगों को सब्सक्राइब करने पर यहां फायदा होगा तो सबसे पहले मैं आपको अपने चैनल के बार में बता दू प्रवेश कुमार एक प्रफेशनल चैनल है जहां पर मैं अपना टेक्निकल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा आपके साथ शेयर और आपको मैं बता दूँ टेक्निकल वीडियो के साथ साथ यहां पर कुछ व्लॉग्स वीडियो आपको यहां पर मेलेंगी जो मेरी डेली एक्टिविटीज के साथ इंक्लूड़िड होंगी जो चीज़े मुझे करना पसंद है वो चीज़े आपको मैं करता नजर आऊंग लोकेशन दिखाना चाहूंगा इस लोकेशन पर मैं आज अपनी पहली वीडियो शूट कर रहा हूं सो तो अब आपको अब तो इस प्लेस वेर आम शूटिंग माफ फॉस्ट वीडियो और यह बहुत जबदस पारक है इसलिए आं स्टार्टिंग माडे फ्म दे आनी पार्क सो बिसिकली उस पाग में अट लिस्ट अपना एक खंटा में जरूर देता हूं अपनी माइंड बोडी को रिलाक्स करने के लिए देन आफ्र आ स्टार्टेड माडे सो वीडियो व्लोग के रिगार्डिंग नहीं है जैसे आपने थमनेल में देखा ही है कि वीडियो एक प्र प्रोफेशनल वीडियो में मैं आपको बताना जाओंगा सबसे पहले अपने क्लियर करूंगा आप लोगों के साथ और वट इस ऑटो मूबाइल इंडस्टी और आज वेल आम शेरिंग विद यू ते वर्ट वस दू हिस्ट्री ऑफ ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री सो अटो म नहीं अटो मोबाइल इंडस्ट्री वह को इसा नहीं यह ओ अंडस्ट्री जो कमपनिया में फटी ऑए भी एकल XX कौन कोन से व öl्यकल्स सब्सक्राइब करते हैं यह जो अठोड़ कापनिया घ्यू और आंखिट्टिया करने अश्ट。ISTN कॉमन कॉरु वही क्पनियु मेन्यु और अटो मूबाइल इंडस्ट्री तो बिसिकली ट्रेक्टर एरोप्लेन अगर कुछ भी कंप्रियां बना रही हैं ऐसी कंपनियां जो वहीकल्स बना रही है जिससे गुद्स और परसंजर्स का एक्सचेंज होता है अपनी जगा से दूसरी जगा पर भी मूव करते हैं ऐसी कं तो निसो तीस से मैं अपनी जर्नी शुरू करना चाहता हूं आटो मोबाइल इंडस्टी ऑटो मोबाइल इंडस्टी उनिसो थी से पहले हमारे भारत में डिट्यू इमेजिन देट कि हमारे भारत में कोई मैनिफेक्ट्रिंग नहीं होती थी अधिकार वर ओंपॉर्ट वेल एस्टेबिस्ट कंट्रीज सो उसमें क्या हम इंपोर्ट करते थे काडियों को और यहां के जो लोग रहीस लोग थे वो लोग इन काडियों को यूस करते थे उसके बाद अगले दस दश्कों में मतलब 90 40 आते आते धीरे-धीरे जैसे यह माजादी की तरफ बढ़ते ग अगें अगर हम 1940 से दीरे-धीरे बात करें तो रोड मैप्स बनने लगे और नहीं टेकनालोजी आने लगी टांसपोर्ट होने लगा और लोगों को क्रेज बढ़ने लगा धीरे-धीरे और गाडियों के लिए पैसेंजर्स को मूव करने के लिए कौफी समय लग जाता था ए एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए तो उन्हें भी कुछ ना कुछ एक ऐसी चीट चाहिए थी जिससे वह अपने टाइम को कम कर सके तो धीरे-धीरे-धीरे-धीरे और 2008 आते आते जहां पे लगबग एक से दो ही आटो मेकर्स हमारे भारत में थे जाए दौसटर आते आते लगबग लगबग पैतीस प्लेश हो गए और पैतीस इंड़स्ट्रियां और आटो ओटो मॉबाइल इंड़स्टी में काम करने लगी और आज आपको पता ही है कि हर दिरारा न्यूमरस कंप्ञी हुआ डिलिंग इन अटा मॉबाइल इंडस्ट्र सो अगेन मैं आपको इसका हिस्टी के साथ साथ मैं आपको इसका प्रेडिक्शन और बता तो फ्यूचर क्या है दो एक गौर्मेंट रेश्व है गौर्मेंट रेश्व में जिसमें बताया गया है कि 2026 ऑटो मोबाइल इंडस्टी विल कंट्रीबूट 10 परसेंट टूटल इंडस्ट्री के बारे में गाड़े बनानों के मामलों में बट दोजर पच्शबीस का जो प्रेडिक्शन है दोजर चब्सक्राइब प्रेडिक्शन है वो मैं बता दूँ आपको टॉप थ्री में आने का है अब भी सिर्फ यूएस जर्मनी एंड जपैन इंडिया और चीजों को धीरे धीरे बढ़ादने गाड़ियों की तरफ अपने करियर को ले जाए और अगर आप आप उटो मॉपाइल इंडस्ट्री में है तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्स्राइब कीजिए क्योंकि और बहुत सारी चीज़े बहुत सारा नौलेज जो मैंने इन पा